हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे YouTube channel Technoboy Aman और मेरा नाम है अमनदीप। सो, दोस्तों, लास्ट वाली वीडियो में मैंने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया था Hero Hawk के साथ, कैसे मैंने Hero Hawk को बहुत लंबे डिस्टेंस तक लेके जाता था, 100-100 किलोमीटर ऑलमोस्ट डेली मैंने अपने स्कूल टाइम में किया हुआ है उसमें कुछ मंथ्स के लिए, ठीक है। बट दोस्तों हाँ, ये पॉसिबल तो है, आप सिंगल स्पीड Cycle पे बहुत ज़्यादा डिस्टेंस चला सकते हो, Cycle चला सकते हो। ये आपके अपनी बॉडी के ऊपर ही है, अपने अब आपने अपने आप को समझाना होता है, अपने दिमाग को समझाना होता है, आप कर सकते हो। तो जैसे आपकी बॉडी आपके दिमाग को सिग्नल करती रहती है, आप थक गए हो, आप नहीं चला सकते, बट आपका दिमाग फाइट बैक करता है और बॉडी को बोलता है तुम्हारे पास कोई ऑप्शन नहीं है, करना पड़ेगा। ये पॉसिबल है, आराम से आप कर सकते हो। बट दोस्तों, मैं इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा अपना जो एक्सपीरियंस है, जो थकावट का, जो फ्रस्ट्रेशन, जो जो भी होता था मेरे साथ, वो एक्सपीरियंस शेयर करूंगा। और आपको अगर आपके पास ऑप्शन है गियर वाला Cycle लेने का, अगर आपके पास पैसे हैं गियर वाला Cycle लेने के लिए, तो आपको सिंगल स्पीड पे पंगे नहीं लेने चाहिए, हमेशा आपको geared Cycle ही लंबे डिस्टेंस के लिए लेना चाहिए। सो, दोस्तों, मैं स्कूल टाइम में था, ठीक है, प्लस टू थी, नॉन मेडिकल कर रहा था, बहुत ही क्रिटिकल टाइम था तब। बट तब मेरे अंदर भूत सवार था, मैं cycling में कुछ करूं। पूरा स्कूल निकल गया, मैं किसी स्पोर्ट्स में, किसी भी स्पोर्ट्स में अच्छा नहीं था, सभी स्पोर्ट्स में एवरेज से नीचे ही रहता था। तो मेरा बड़ा मन करता था मैं किसी स्पोर्ट्स में आगे जाऊं। एक हमारे स्कूल में होती तो थी स्पोर्ट, वो थी स्केटिंग, बट स्केटिंग को सिर्फ स्कूल में ही सीमित रखा गया, उसको आगे कंपटीशन में नहीं लेके जाया गया। स्केटिंग में मैं होता था सेकंड नंबर पे पूरे स्कूल में, वो भी सेकंड इसीलिए क्योंकि जो मेरे पास स्केट्स थे वो थोड़े सस्ते वाले थे और जो फर्स्ट पे होता था लड़का उसके पास थोड़े अच्छे वाले होते थे स्केट्स, तो मैं पीछे रहता था। बट वो कभी उन्होंने स्पोर्ट, वो वाली स्पोर्ट को कभी आगे लेके नहीं गए। cycling भी वहीं पे नहीं थी, बट मुझको चाहिए था भी एक ऑप्शन, अगर मैं cycling करता हूँ। मैं क्या करता था दोस्तों, मैं हमेशा कहीं भी जाता था, हमेशा Cycle पे जाता था। तो मेरे मन में ये था मैं कुछ ऐसा करूं, अपने आप को प्रूव करूं, मैं cycling क्यों करता हूं, मेरे मेरे पास कुछ अचीवमेंट्स हैं, मैंने ये चीज़ें कर रखी हैं, इसलिए मैं cycling करता हूं, इसलिए मुझको cycling का शौक़ है। मेरे मन में ये कीड़ा था। तो जैसे ही मेरे को पता लगा शहर में cycling वेलोड्रोम है, दोस्तों cycling वेलोड्रोम वो होता है जिसके अंदर ऐसे गोल सर्किट होता है, उसके अंदर cycling करते हैं। तो मुझको जैसे ही पता लगा तो मेरे दिमाग पे भूत सवार हो गया, मैं भी ज्वाइन करूंगा, मैं भी कोच से बात करके वहाँ cycling करना स्टार्ट कर दूंगा। तो दोस्तों तब मुझको लगा भी हाँ, बस जो मेरे पास Cycle है, जो Hero Hawk था मेरे पास Cycle, सिर्फ उसी पे मैं अपने आप को प्रूव करके ठीक हो जाऊंगा। तो बट जैसे जैसे मैं करना स्टार्ट किया, ठीक है, अब सबके पास होते थे जो Cycle, वो अच्छे अच्छे वाले Cycle होते थे, geared Cycle होते थे। मिनिमम उनकी मैं स्टार्टिंग देखता था पच्चीस हज़ार, पैंतीस हज़ार से वो शुरू होते थे, और जो अच्छे वाले थे वो सत्तर अस्सी हज़ार तक। तो फिर मुझको एहसास होना शुरू हुआ, भाई अगर इससे आगे भी जाना है और महंगा Cycle भी चाहिए। बट जब भी मैं अपने घर वालों से बात करता था, अब नॉर्मल जो मिडिल फैमिलीज़ होती हैं उनके लिए Cycle अगर दस हज़ार तक का भी है वो भी बहुत महंगा रहता है। अब जो मेरे पास भी Cycle था Hero Hawk, वो मेरी दादी ने लेके दिया था लगभग तेईस सौ रुपये का। तो दादी ने लेके दिया था, घर वाले पता नहीं लेके देते कि नहीं लेके देते। तो मैं बस यही सोचता रहता था कि अब इसमें मैं आगे जाना चाहता हूँ तो मुझको Cycle की भी ज़रूरत है। तो मेरे पास तो ऑप्शन ही नहीं था, इसलिए मैं Hero Hawk था मेरे पास, Hero Hawk पे ही मैं ऐसे लंबे डिस्टेंस करता था। तो मेरे पास तो चारा नहीं था दोस्तों, इसलिए मैं इतने लंबे डिस्टेंस Hero Hawk पे मुझको करने पड़ते थे। और मेरी बॉडी ने मेरे को, और मैं यूज टू हो गया था अपने बॉडी को लेकर, मैं इतना ज़्यादा दम लगाता रहता था। बट दोस्तों ट्रस्ट मी, जब मैं स्कूल जाता था, सुबह उठता था मैं, ठीक है, साढ़े चार बजे cycling के लिए जाता था। अब यहाँ से जो cycling वेलोड्रोम है वो था लगभग सात आठ किलोमीटर दूर, आठ किलोमीटर के आसपास। पहले आठ किलोमीटर चला के जाना, फिर वहाँ पे एक घंटा डेढ़ घंटा Cycle चलाना, आधा घंटा रेस्ट करनी, फिर बाद में आधा घंटा फिर दोबारा आना, स्कूल जाना, शाम को फिर बाद में cycling जाना। सो दोस्तों ये बहुत ज़्यादा हेक्टिक चीज़ होती थी मेरे लिए। अगर तो मैं तो घर पे रहता, ठीक है, कुछ नहीं करता, फिर तो ये बढ़िया था, क्योंकि जो मेरे साथ वाले थे जो वहाँ पे cycling करते थे, उनका क्या था, उनको जो उनके स्कूल वाले थे या उनके जो कॉलेज वाले थे, उन्होंने फ्री कर रखा था, आप सिर्फ cycling करो। वो क्या करते, सुबह उठते थे, cycling करते थे, खाना खाते थे, सो जाते थे, फिर उठते थे, फिर cycling करते थे, फिर खाना खाते थे, फिर सो जाते थे। तो उनकी बॉडी को रेस्ट करने का मौका मिल जाता था। बट मैं, मैं क्या करता था, मैं जाता था स्कूल, स्कूल में लगभग रहता था ढाई बजे तक, ठीक है। वहाँ पे अगर गेम्स पीरियड होता था ना, गेम्स पीरियड में हम सबको खेलने का बड़ा मन करता था, बट मैं खेल नहीं पाता था। क्यों? क्योंकि दोस्तों जब बंदा रोज़ सौ सौ किलोमीटर Cycle चलाएगा सिंगल स्पीड, वो भी सोलह वाला गियर, पीछे सोलह वाला गियर था, वो हैवी हो जाता है। तो मैं इतना थकता था ना, मैं लिटरली मेरी टांगे मेरे को इतनी ज़्यादा पेन देती थी ना रोज़। बट अगर मेरे पास तब पैसे होते, गियर वाला Cycle होता, ठीक है, तो मेरे को इतना ज़्यादा फैटीक, इतना ज़्यादा दर्द नहीं सहना पड़ता। सो दोस्तों, अगर आपके पास पैसे हैं, अगर आप अफोर्ड कर सकते हो तो आप हमेशा गेट वाला Cycle ही लो। अगर आप 20-30 किलोमीटर से ऊपर चलाते हो डेली तो हमेशा आपको geared Cycle ही लेना चाहिए अगर आपके पास ऑप्शन है, पैसा है, बाइक कर सकते हो। आप सेकंड हैंड भी बाय कर सकते हो, ज़रूरी नहीं है आपने फर्स्ट हैंड ही महंगा ही बाय करना है। सो दोस्तों, मेरी भी किस्मत भी ऐसी थी। अब मैंने दो महीने तीन महीने cycling करने के बाद मैंने सोचा कि मैं अब Cycle लेता हूँ। मेरी तब मेरी दादी ने ही मेरी हेल्प की, दादी ने ही मुझको कैश दी, थोड़ा थोड़ा सा घर वालों ने कैश दी और बाकी की दादी ने कैश दी। तो तब मैं क्या करूँ, मेरी किस्मत भी तब ऐसी थी, मैं Cycle नया लेना चाहता था, घर वालों को बोलता रहा चंडीगढ़ से मिलेगा, चंडीगढ़ से मिलेगा, चंडीगढ़ से ला के दे दो। घर वालों को होता था हम क्या क्या जाके हम Cycle देखेंगे, क्या पता लगेगा, कुछ नहीं। फिर मैंने अपने कोच को बोला, बट कोच कोच ने मेरे से पैसे ले लिए। उसने लगभग कोच ने चार महीने पाँच महीने लगा दिए, इतना टाइम लगा दिया, तब तक चार पाँच महीने निकल चुके थे, ठीक है। फिर जाके मुझको ये वाला Cycle जो पीछे खड़ा है, ये वाला मुझको बना के दिया था। बट तब मैं इससे हैप्पी नहीं था, तब मुझको ये Cycle की नॉलेज नहीं थी, क्योंकि जो सबके पास था वो था लेटेस्ट Cycle, ठीक है, लेटेस्ट लेटेस्ट होते थे, देखने में अच्छे लगते थे। अब ये वाला देखने में ऐसे लगता है पुराने टाइप का Cycle. अब इसको देख के कोई ऐसा नहीं वो करे कहेगा मैं इसको चुराऊं, या कोई चोर नहीं बोलेगा इसको देख के मैं इसको चुराऊं। तो तब भी मेरा ऐसा मन था, मेरे को मज़ा नहीं आया था ये Cycle देख के। अब धीरे धीरे जब नॉलेज हुई, अब मेरा ये one of the favourite cycle है। हाँ, फ्रेम बहुत बड़ा है, ये कोच ने गलती की, कोच ने बहुत बड़ा फ्रेम मेरे को दिया, ये सबसे बड़ी उसने गलती की अपनी, यानी पता नहीं अब मैं क्या बोलूँ, कोच प्रॉफिट के लिए करते हैं, क्या करते हैं, सोचते नहीं हैं बच्चों का भला। सोचा होगा मैं साल डेढ़ साल चला के भेज दूंगा, फिर नया ले लूँगा। चलो खैर इस बात को छोड़ो। सो दोस्तों, इसीलिए मैं अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर किया मैंने, ताकि आपको पता लगे। अब मैंने देखा मेरे वीडियोस के नीचे काफ़ी सारे लोग कमेंट कर रहे हैं, मैं डेली Cycle करता हूँ सौ किलोमीटर, ठीक है, किस पे, Hero Hawk पे, किस पे, माई बाइक पे, या अटेम्प्ट करना चाहता हूँ। दोस्तों आप करो, ज़रूर करो, बट अगर आप फ्री हो, ठीक है, घर पे बैठे हो, अपना डाइट का ध्यान रख सकते हो तो ही करो। बट अगर आप काम पे जाते हो, कॉलेज जाते हो, तो अगर आप ले सकते हो गियर्ड वाला Cycle, तो फालतू में जो सिंगल स्पीड Cycle होता है उस पर अपनी बॉडी को घिसाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इसीलिए ये मैंने थोड़ी अवेयरनेस के लिए ये वीडियो बनाई है। मैं चलाता था क्योंकि वो मेरी मजबूरी थी, मैंने बाय करने भी कोशिश की तो किस्मत ख़राब थी, कोच ने Cycle ही नहीं दिया मेरे को जल्दी। जो Cycle वो मेरे, मेरे को बना के देना चाहता था उसमें कोई ना कोई पंगा पड़ जाता था।
अब मुझको तो यही सुनने में आता था, बट बाद में फिर जब मैंने आना ही छोड़ दिया, cycling ही छोड़ दी, ठीक है, तब जाके मेरे को Cycle दिया ये वाला। Cycle तो बहुत अच्छा है, ये स्टील फ्रेम के साथ, ठीक है, स्टील फ्रेम के साथ जो इसमें गियरिंग सिस्टम है, जिस शिमानो का 2300 वाला ये वाले शिफ्टर लगे हैं, पीछे लगा है शिमानो टियाग्रा, ठीक है। जो डिरेलर है, फ्रंट डिरेलर, ये है कैपेग्नोलो का। जो सीट पोस्ट है ये है Dura Ace, one of the top line of Shimano, but पुराना वाला है बट फिर भी ड्यूरा एस है। चीज़ें तो अच्छी लगाई, Cycle तो अच्छा बनाने की कोशिश की, बट फिर भी मेरे को तब पसंद नहीं आया था, अब पसंद है, बट इसमें सबसे ज़्यादा मेरे को गलत लगता है फ्रेम। अब ये मेरे हाइट के हिसाब से फ्रेम बहुत बड़ा है, ये लगभग उस बंदे के लिए है जिसकी हाइट लगभग छः फुट के आसपास, ठीक है, पाँच फुट ग्यारह के आसपास मिनिमम हो, वो उसके लिए सेट है। तो खैर दोस्तों, मैंने अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर किया, I hope आपको अच्छा लगा होगा मेरा एक्सपीरियंस सुन के, जो मैंने cycling में कैसे मैंने स्ट्रगल की सिंगल स्पीड Cycle के साथ। और अगर आपके पास पैसे हैं, ठीक है, तो आप प्लीज़ गियर वाला Cycle ही लेना अगर आप इतना लंबे डिस्टेंस चलाना चाहते हो, क्योंकि दोस्तों क्या होता है, बॉडी में वेयर एंड टेयर बहुत होगा, जो आपकी नीज़ हैं, नीज़ में वेयर एंड टेयर बहुत होगा। geared Cycle में क्या होता है, एफिशिएंसी बढ़ जाती है, आपको फालतू की थकावट नहीं होगी, ठीक है। अब हाँ, एक चीज़ और है, अगर आप गियर वाला Cycle लोगे ना, उस पर फैट बर्न करना ज़्यादा ईजी रहता है, क्योंकि आपकी जो पैडलिंग है, आप हल्का गियर डाल सकते हो, पैडलिंग फास्ट कर सकते हो। उससे क्या होगा, रेपिटेशन करने से, पैडलिंग फास्ट करने से, केडेंस ज़्यादा रखने से बहुत ही ज़्यादा आपका फैट बर्न होना शुरू होगा। अगर आप रोज़ एक घंटा, डेढ़ घंटा, दो घंटा cycling करते हो और अगर आपकी पैडलिंग की स्पीड लगभग आप गिन आप गिन सकते हो एक सेकंड में एक पैडल से ज़्यादा होनी चाहिए, ऐसे मिनिमम 80 पैडल्स पर मिनट होनी चाहिए आपकी। 90 है तो बहुत ही अच्छा है। अगर आप इतनी रखते हो तो फैट बर्न सब कुछ बर्न हो जाएगा, टेंशन मत लो, पतले हो जाओगे। हाँ, बस डाइट का ध्यान रखो, हेल्दी डाइट लो, मक्खन वगैरह, घी वगैरह, ठीक है, ज़्यादा चीनी वगैरह, कोल्ड ड्रिंक मत पियो, अच्छी डाइट लो और टाइम से जगो, टाइम से सो जाओ, आराम से आपकी फैट बर्न होगी। और रेगुलर करो, ऐसा नहीं है एक महीने करोगे, दो महीने करोगे फिर छोड़ दोगे। ये मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप डाइटिंग करके एक्सरसाइज करते हो तो पहले के वन मंथ टू मंथ आपका जो वेट रिड्यूस है वो बहुत ही स्टीपली जल्दी जल्दी होगा, बट अगले के फोर मंथ्स फोर मंथ्स जो होता है वेट वो वहां पे स्टेगनेंट रहता है, स्टेगनेंट। अगर वो स्टेगनेंट स्टेज पे अगर आप cycling या कोई भी एक्सरसाइज छोड़ दोगे तो जितना आपका वेट कम हुआ है उससे दुगनी तेजी से वो वापस गेन हो जाएगा। तो इसलिए वो पहले के दो मंथ निकालने के बाद, चार मंथ निकालने के बाद फिर धीरे धीरे और धीरे धीरे नीचे आना शुरू होता है वेट। ऐसे यानी मैंने कहीं पे स्टडी में पढ़ा था, ऐसा होता है जब हम एक्सरसाइज करते हैं या cycling या कोई भी फास्ट एक्टिविटी या कार्डियो एक्टिविटी करते हैं। सो, दोस्तों I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, मेरा एक्सपीरियंस सुन के आपको अच्छा लगा होगा, कुछ सीखने का मौका मिला होगा मेरे साथ। सो, दोस्तों आप वीडियो को लाइक कर सकते हो अगर आपको वीडियो बढ़िया लगी, और जो नए लोग हैं वो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलना, और जो नीचे बेल आइकन है बेल आइकन को दबाना मत भूलना, और उसके ऊपर आएगा ऑल नोटिफिकेशंस, उसको ऑन ज़रूर कर देना ताकि आपको मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आता रहे। सो दोस्तों मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Happy cycling, bye bye.